Hello everyone, welcome to School Diaries. तो चलिए आज के वीडियो में करते हैं हमारे हिंदी का अगला पाठ। पाठ 18 तक हमने कर लिया था, आज करते हैं पाठ 19, 19 नमः। सो ये है हमारा पाठ आहा। देखिए हमने जब स्वर पढ़े थे तो हमने पढ़ा था ना आ आ इ ई उ ऊ र ए आई ओ औ अम आहा, ये हमने पढ़ा था है ना। सो इसमें जो लास्ट स्वर है हमारा ये है हमारा अह। इसको कैसे बोलते हैं? अह, ठीक है। तो आज हम वही पढ़ने वाले हैं यहाँ पे। सो देखिए यहाँ पे लिखा है नमः। सो जब एक अक्षर के बाद दो बिंदी लगाते हैं, मतलब अक्षर के पीछे दो बिंदी लगाते हैं, तब हम उसे अह वाली आवाज़ देते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, वैसे तो ये न म नम लिखा है, है ना, पर देखिए यहाँ पे दो बिंदी लगाई हुई है, तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे? नमः, ठीक है, ये होता है नमः। इसको नम नहीं पढ़ सकते, इस इन दो बिंदियों के लिए हम अह वाली आवाज़ देते हैं, ठीक है, तो इसको पढ़ेंगे नमः। अब हम यहाँ पे आगे इन शब्दों को पढ़ के देखते हैं इन बिंदी के साथ। ये होती है हमारी अः की मात्रा, ठीक है। सो अब हम देखते हैं, देखिए अ त अत लिखा है, है ना, लेकिन दो बिंदी लगाई है, तो हम इसको पढ़ेंगे अतः। पुनः पुनः, अंतत अंततः, फलत, ठीक है, फलत बोलेंगे तो गलत हो जाएगा, इस बिंदी की आवाज है अह, ठीक है। सो फलतः, मूलतः मूलतः, शने शनैः, संभवतः संभवतः, परिणामत परिणामतः, ठीक है। सो यहाँ पे हमें इन शब्दों को बोल बोल कर पढ़ना है, पर ये सब जो है संस्कृत वर्ड्स हैं। सो जब हम संस्कृत लैंग्वेज बोलते हैं, भाषा बोलते हैं, तब हम जो है इस तरीके से बात करते हैं, उनके पीछे बिंदी लगा कर। सो ये संस्कृत के शब्द हैं, ठीक है। सो अभी हमने यहाँ पे इन शब्दों को पढ़ लिया, पर क्या हमें पता चला कि इन सब का मतलब क्या है? नहीं पता चला है ना, क्योंकि ये शब्द तो हमने कभी सुने ही नहीं होंगे, है ना। सो अब हम इसका मतलब भी समझ लेते हैं। सो देखिए यहाँ पे मैंने उन शब्दों को लिखा है और उनका मीनिंग भी लिखा है, मतलब भी। सो देखते हैं पहला शब्द अतः। अतः का मतलब है इसलिए, मतलब इसलिए ऐसा हो गया। सो अतः, अतः का मतलब होता है इसलिए। देन पुनः, पुनः मतलब फिर से, मतलब किसी चीज़ को दोबारा दोबारा करना, तो उसको हम बोलते हैं पुनः। इसको पुनः करो मतलब इसको फिर से करो, इसको दोबारा करो।
अंततः, अंततः मतलब आखिर में, अंत में, मतलब लास्ट में ऐसा हो गया, आखिर में ऐसा हुआ, ठीक है। सो अंततः। देन फलतः, फलतः मतलब परिणाम स्वरूप या इसलिए, मतलब ये भी अतः का ही मीनिंग होता है फलतः, मतलब फलतः किसी चीज का परिणाम, किसी चीज का नतीजा, फलतः। मूलतः, मूलतः मतलब मूल कारण या प्रथम बार, उसका क्या मतलब है? मूल कारण। मूल कारण मतलब क्या? किसी चीज का मेन कारण। अगर कुछ हो जाता है तो हम बोल सकते हैं ये पता है किस लिए हुआ, इसका मेन रीजन यही है, उसका मेन कारण, उसको हम बेसिकली भी बोलते हैं, बेसिकली, सो उसको हम बोलते हैं मूलतः। देन शने, शने शने मतलब धीरे धीरे या हौले हौले, कुछ चीज का होना लेकिन धीरे धीरे। जैसे कि वह शने शने उठकर मेरे पास आ गया, मतलब वह धीरे धीरे उठकर मेरे पास आ गया, तो शने का मतलब होता है धीरे। आगे देखिए संभवतः, जिसको हम Hindi में शायद बोलते हैं, शायद हो सकता है, कल शायद वो आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है। जब हम किसी चीज़ के बारे में श्योर नहीं होते, मतलब हम पक्का से नहीं बोल सकते कि ये होगा कि नहीं होगा, तब हम यूज़ करते हैं संभवतः, हो सकता है या नहीं भी हो सकता है, ठीक है, तो वो है संभवतः। परिणामतः, जैसे हमने पहले भी पढ़ा, फलतः हमने पढ़ा था ना, सब वही मीनिंग होता है यहाँ पर भी, उसका फल मतलब फल स्वरूप ऐसा हो गया, उसका नतीजा, उस वर्ड के लिए हम परिणामतः यूज कर सकते हैं। देन इतना आपके बुक में है और ये थोड़े एक्स्ट्रा भी है, आप देख लीजिए, जिसमें अः की मात्रा लगती है। नमः, नमः मतलब नमस्कार, किसी को हमें प्रणाम करना हो हम नमः बोल सकते हैं। प्रातः मतलब सुबह, सुबह को हम प्रातः बोलेंगे या सवेरा मतलब सुबह का समय, ठीक है। प्रायः, प्रायः मतलब ज़्यादातर ऐसा होता है, अधिकतर ऐसा होता है, अक्सर ऐसा होता है, उस वर्ड के लिए हम प्रायः यूज करेंगे। स्वतः, जब हमें खुद के बारे में बोलना हो तब हम स्वतः बोलेंगे, उसका मतलब है स्वयं या खुद अपने बारे में जब बात करते हैं। वस्तुतः, वस्तुतः मतलब सचमुच, वस्तुतः सच में ऐसा हो गया, ठीक है, तो ये हमें याद रखने हैं। सो देखा आपने, ये सब वो वर्ड्स हैं जिसमें हम अः की मात्रा लगाते हैं। अः की मात्रा मतलब दो बिंदी शब्द के एंड में, मतलब शब्द लिखने के बाद दो बिंदी लगा दिया तो वो है हमारी अः की मात्रा, ठीक है। सो इन शब्दों को याद रखिए और इन्हें कैसे लिखते हैं प्रैक्टिस कीजिए और उनका मतलब भी हमें पता होना चाहिए। देखिए आगे, ये देखिए यहाँ पे कोई पार्ट नहीं है, सिर्फ एक पेज में दिया है ये पार्ट आपका, ठीक है। देन लिखो, यहाँ पे जो है इन शब्दों के ऊपर लिखना है। और आगे देखिए यहाँ पे दो पंक्तियाँ दी है, दो लाइंस दिए हैं जिनको हम पढ़ के देखते हैं।
जिसमें अह की मात्रा वाले शब्दों को यूज किया है। देखिए, माता पिता को नमः करो, नमः का मतलब हमने पढ़ा है नमस्कार करो, ठीक है। सो माता पिता को नमस्कार करो, प्रणाम करो। शने शने पाठ पढ़ो, शने शने मतलब धीरे धीरे, सो धीरे धीरे पाठ पढ़ो मतलब अच्छे से पढ़ो, धीरे धीरे। अंततः पाठ समझो, अंततः मतलब लास्ट में, अंत में, आखिर में, ठीक है, आखिर में पाठ को समझो, जो हमने पढ़ा है उसको समझो। पुनः पाठ याद करो, पुनः मतलब दोबारा, फिर से, फिर से पाठ को याद करो, ठीक है। सो माता पिता को प्रणाम करो, नमस्कार करो, धीरे धीरे से पाठ पढ़ो, अपना किताब पढ़ो, अपना लेसन पढ़ो, देन लास्ट में पाठ को समझो, अंत में पाठ को समझने की कोशिश करो और पुनः पुनः दोबारा दोबारा पाठ को याद करो। सो ये दो पंक्तियाँ दी है जिनमें इन शब्दों का यूज़ किया है। सो आपको इनको पढ़ के इसकी रीडिंग की प्रैक्टिस करनी है। और लास्ट में देखिए शब्द बनाओ, तो इस तरीके से आपको आ सकते हैं, बीच में एक अक्षर देते हैं और इनको तीनों को यहाँ से जोड़कर नए शब्द बनाने हैं। सो देखिए अ प्लस त बन गया अतः, सो आप अ त ह इस तरीके से लिख सकते हैं। देन मूल तः, तो क्या बन गया शब्द हमारा, मूल पहले लिखा, मूल देन तः, मूलतः, ठीक है, इस तरीके से मूलतः लिख लिया। देन अंत प्लस त, अंत को तह के साथ जोड़ो जो कि बन जाएगा हमारा अंततः, ठीक है। इस तरीके से हम शब्द बनाते हैं। तो देखिए इतना ही है ये पाठ हमारा, इसमें सिर्फ अह की मात्रा के बारे में हमें बताया गया है। सो अब आगे का पाठ करेंगे अपने अगले वीडियो में। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।